सुप्रभात बच्चों, अब बारी है आज की कहानी सुनने की। तो आज की हमारी कहानी है बबलू हाथी। बबलू हाथी को पानी में नहाना बहुत पसंद था। वह रोज तालाब पर नहाने जाता और खूब खेलता। एक दिन उसे वहाँ भोला मिला, जो देखने में उसके जैसा ही था। बबलू ने भोला से तालाब में नहाने को कहा। भोला तैयार हो गया। दोनों ने तालाब में खूब मस्ती की। भोला की नाक पर सींग थी, जो बबलू को अक्सर चुभ जाती थी। घर आने पर बबलू की माँ उससे पूछती कि चोट कैसे लगी? तो वह कहता, भोला हाथी की वजह से लगी। बबलू की माँ ने भोला को एक दिन दोपहर के खाने पर बुलाया। बबलू की माँ भोला को देखकर खूब हंसी और बबलू से कहा, अरे, यह तो गेंडा है, हाथी नहीं है बेटा। तो बच्चों, आज की कहानी थी ना रोचक? आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।